जगत में प्रतेइक वेक्ति को किसी ना किसी प्रकार की निर्बलता अवश्य होती है जैसे कोई बहुत तेजी से दौड नहीं पाता तो कोई अधिक भार नहीं उठा पाता कोई असाध्य रोग से तीड़ित रहता है तो कोई बड़े हुए पाठ्वों को स्मरण में नहीं रखाता ऐसे अनेकों धारन और भी हैं कि आप किसी ऐसे वेक्ति को जानते हैं जिसे सब कुछ प्राप्प हो और हम जीवन की उस एक निर्बलता को जीवन का केंद्र मान कर जीते हैं इस कारणवश रिदे में दुख और असंतोष हिता है सदा निर्बलता मनुष्य को जन से अत्वा संजोग से प्राप्प गी किन्तो उस निर्बलता को मनुष्य का मन अपनी मरियादा बना लेता है किन्तो कुछ वेक्ति ऐसे भी होते हैं जो अपने पुरुशार्थ और श्रम से उस निर्बलता को पराज़त कर देते क्या भेद हैं उनमें और अन्ने लोगों में कि या आपने कभी विचार किया है सरल साउत्तर है इसका जो वेक्ति निर्बलता से पराज़त नहीं होता जो पुरुशार्थ करने का साहस रखता है रुदे में वो निर्बलता को पार कर जाता है अठाथ निर्बलता अवश्य इश्वर देता है कि तु मर्यादा मर्यादा मनुष्य का मन ही निर्मित करता है स्वयम विचार कीजिए भविश्य का दूसरा नाम है संघर्ष रुदे में आज एक्छा होती है और यदि पूर्ण नहीं हो पाती तु रुदे भविश्य की उजना बनाता है भविश्य में एक्छा पून होगी ऐसी कल्पना करता रहता है किन्टो जीवन जीवन ना तो भविश्य में है ना अतीत में जीवन तो इस शन का नाम है अठाथ इस शन का अनुभव ही जीवन का अनुभव पर हम ये जानते हुए भी इतना सा सत्य समझ नहीं पाते या तो हम बीते हुए समय के स्मर्णों को घेर कर बैठे रहते या फिर आने वाले समय के लिए हम योजनाय बनाते रहते हैं और जीवन जीवन बीत जाता है एक सत्य यदि हम धिदे में उतार ले कि ना हम भविष्य देख सकते हैं ना ही भविष्य निर्मित कर सकते हम तो केवल घेरे और साहस के साथ भविष्य को आलिंगन दे सकते स्वागत कर सकते हैं भविष्य का तो क्या जीवन का हर पल जीवन से नहीं भर जाएगा स्वयम दिचार कीजे ज्यान प्राप्ति सदा ही समर्पन से होती है यह हम सब जानते हैं किन्तु समर्पन का वास्तविक महत्व क्या है क्या हमने कभी विचार किया मनुष्य का मन सदा ही ज्यान प्राप्ति में विभिन बाधाओं को उत्पन करता है कभी किसी अन्य विद्यार्थी से इर्शा हो जाती है कभी पढ़ाय होए पाठों पर संदेह जनता है और कभी गुरु ध्वारा दिया गया दंड मन को अहंकार से भर देता है नहीं क्या ऐसा नहीं होता न जाने कैसे कैसे विचार मन को भटकाते हैं और मन की इसी अयोग्य स्थिती के कारण हम ज्यान प्राप्त नहीं कर पाते मन की योग्य स्थिती केवल समर्पंड से निर्मित होती है समर्पंड मनुष्य के अहंकार का नाश करता है इर्शा महत्व कांग्षा आदी भावनाओं को दूर कर प्रदे को शांत करता है और मन को एकाग्र करता है वास्तव में ईश्वर की स्रिष्टी में ना ज्यान की मर्यादा है ना ज्यानियों की गुरु दत्ता त्रे ने तो गाय और श्वान से भी ज्यान प्राप्ट कर लिया था अखात वशे ब्रम ग्यानका हो या जीवन के ग्यानका या गुरु कुर्वे प्राप्थ होने वाले ग्यानका उसकी प्राप्ति के लिए गुरु से अधिक महत्व है उस गुरु के प्रती हमारा समर्पन क्या ये सत्य नहीं? तते एक मनुष्य के जीवन में ऐसा ख्रण अवश्य आता है जब सारी स्वफ, सारी आशाएं, सारे द्रिश्ट, वस्थ हो जाते हैं जीवन के सारे आयोजन ही दिखत जाते हैं एक और धर्म होता है और दूसरी और तुफ किसी को धर्म संक्ट नहते हैं जब धर्म का वहन ही दंग सक्ट और धर्म का त्याग ही तुफ विचार कीजिए कभी किसी इस वजन के विरोद तत्य बोलने का अफसर प्राप्त हो जाता है कभी ठीक दरिदृता के समय सरलता से तूरी करने का मार्ग प्राप्त हो जाता है कभी किसी शक्तिशाली राज 네ता या राजा के करमचारी का अधर्म प्रकट हो जाता सबके जीवन में ऐसी घटना बंती ही रहती है अधिक्लर लोग ऐसे किसी क्टड को धर्म संकट के रूप में जान ही नहीं पाता हमें किसी प्रकार के संघर्ष का अनुभव भी नहीं पूता सहचता से सुख की और खिचे चले जाते हैं जैसे मक्ती गुड़ की और खिची चली जाती है वास्तव में खर्म संकटा कंड इश्वर के निकट जाने का संड पूता यदि हम तंघर्षों से भैवीतना तुक्की और आकर्षितना अपने धर्म पर रिड़ रहे तो इश्वर का साफ्चातकार दूर नहीं पवन से युद करने वाला पत्ता यदि पेड़ से गिरता है तो भी आकास की और उस्ता है पवन से जुखने वाली खाज वही भूमी पर रह जाती है अठाग धर्म संकट से यदि हम संकट को ही टाल जाए तो जुक्तो मिलता है ईवन बढ़ता है किन्तू क्या चरित्र नहीं तूपता क्या आत्मा धरिद्र नहीं हो जाती क्या इश्वस्ते अंतर नहीं हो जाता दो वेक्ती जब निकट आते हैं तो एक दूसरे के लिए सीमाएं और मर्यादाएं निर्मित करने का प्रेथ में अवर्श्य करते हैं हम यदि सारे संबंधों पर विचार करें तो देखेंगे इन सारे संबंधों का अधार यही सीमाएं हैं जो हम दूसरों के लिए निर्मित करते हैं और यदि अंजाने में भी कोई अन्य विक्ती इन सीमाओ को तोड़ता है तो उसी इक शण हमारा हिर्दे रोज से भर जाता है इन सीमाओ का वास्तविक रूप क्या है? क्या हमने कभी विचार किया? सीमाओ के द्वारा हम दूसरे विक्ती को निर्णे करने की अनुमती नहीं देती अपना निर्णे उस विक्ती पर खोग देती अर्थाथ किसी की स्वतंतरता का अस्विकार करते हैं और जब स्वतंत्रता का अस्विकार किया जाता है तो उसका रिदेख दुखते भड़ जाता है और जब वो सिमाओ को तोड़ता है तो हमारा रिदेख रोजते भड़ जाता है क्या ऐसा नहीं होता है पर यदि एक दूसरे की स्वतंत्रता का सम्मान किया जाए तो किसी मर्यादाओं या सीमाओं की आविशक्ता ही नहीं होती अर फास जिस प्रकार स्विकार किसी संबंध का दे है क्या वैसे ही स्वतंत्रता किसी संबंध की आत्मान है स्वयन विजार की सबके जीवन में ऐसा प्रसंग अवश्य आता है कि सत्य कहने का मिश्चे होता है रिदे में, किन्तु मुख से सत्य निकल नहीं पाता। कोई भए मन को घेर लेता है। किसी घटना अच्वा प्रसंग के बारे में बात करना। या फिर स्वेम से कोई भूल हो जाए उसके बारे में कुछ बोलना। क्या ये सत्य है। कि इवल बोल देदा समाने सी बात को किन्तु कभी-कभी उस तथ्य को बोलते वे भी भय लगता है। कदाचित किसी दूसरे की भावनाओं का विचार आता है मद्द। दूसरे को दुख होगा ये भय भी शब्दों को रोकता है। तो ये सत्य क्या है। क्या हमने कभी विचार किया है। जब भय रहते होए भी कोई तथ्य बोलता है। तो वो सत्य कहलाता थ। वास्तव में सत्य कुछ और नहीं केवल निर्भयता का दूसरा नाम है। और निर्भय होने का कोई समय नहीं होता। क्योंकि निर्भैता आत्मा का स्वभाव है अर्थार क्या प्रतेक्षण सत्य बोलने का अर्थ नहीं होता स्वयम विचार कीजिए शेश्च चता का क्या अर्थ है? शेश्च चता का अर्थ है दूसरों से अधिक ज्यान प्राप्त करना अर्थार मुल्य इस बात का नहीं कि स्वयम कितना ज्यान प्राप्त किया मुल्य इस बात का है कि प्राप्त किया हुआ अन्ने लोगों से कितना अधिक है अर्थार शेश्च चता की एक्छा ज्यान प्राप्ती को भी एक स्पर्धा बना देती है और स्पर्धा में वजय अंतिम कभ होती है कुछ समय के लिए तो श्रेष्ट बना जा सकता है किन्तु सदा के लिए कोई श्रेष्ट नहीं रह पाता फिर वही असंतोश, तीडा और संघर्ष जन्म लेता है किन्तो श्रेष्ट बनने के बदले यदि उत्तम बनने का प्रेत्न करें तो क्या होगा? उत्तम का अर्थ है कि जितना प्राप्त करने योग्य है वो सब प्राप्त करना किसी से अधिक पाने की इच्छा से नहीं मात्र आत्मा की त्रिप्ती हेतु कुछ प्राप्त करना उत्तम के मार्क पर किसी अन्य सिस्परधा नहीं होती स्वयम अपने आप सिस्परधा होती है अर्थात उत्तम बनने का प्रेत्न करने वाले को देर अबेर सारा ज्यान प्राप्त हो जाता है बिना प्रेत्न के ही वो श्रेष्ट बन जाता है किम्तू जो श्रेष्ट बनने का प्रेत्न करता है वो श्रेष्ट बने या ना बने उत्तम कभी नहीं बन पाता जप्रों और पूर्व अभातों के अधार पर हम भविष्टे के सुप दुख की कलपना करते हैं भविष्टे के दुख का कारण धूर करने के लिए हम आज योजना बनाते हैं किन्तु तल के संकट को आज निर्मूर करने से हमें लाप मिलता है या आनी पहुचते हैं ये प्रश्ट हम कभी नहीं करते हैं सकते तो ये है कि संकट और उसका निवारन ताथ दंते बेट्टी के लिए धी और प्रिष्टी के लिए धी नहीं आप अपने भूतकार का स्परण कीजे इती हास को देखें आप तुरंध ही ये जान पाएंगे कि जब जब संकट आता है तब तब उसका निवारन करने वारी शक्ती भी जन लेती है यही तो जगत का चलन है वस्तत संकट ही शक्ती के जन का कारण है प्रतेक विक्ती जब संकट से निकलता है तो एक पद आगे बढ़ा होता है अधिक चमरता है आत्म विश्वास्ती अधिक भरा होता है ना केवल अपने लीड़ अपितू विश्व के लिए भी क्या ये सकते नहीं? वास्तव में संकट का जन में है एक आपस्तर का जन अपने आपको बदलने का अपने विचारों को उचाई पर करने का अपने आत्मा को बलवान और ज्यान मंदित बनाने का जो ये कर पाता है उसे कोई संकट नहीं होता किन्तु जो ये नहीं कर पाता वो सो स्वयम एक संकट है विश्व के लिए विचार की कुएं विचार कीजिए जीवन का हर अप्षण निन्ने का अशन्ट होता है प्रते एक पद पर दूसरे पद के विशे में कोई निन्ने करना ही पड़ता है और निन्ने अपना प्रभाव छोड़ जाता है आज किये गए निन्ने भविश्य में सुख अत्वा दुख निर्मित करते हैं ना केवल अपने लिए अपने परिवार के लिए भी आने वाली पीडियों के लिए भी जब कोई दुविधा सामने आती है तो मन व्याकुल हो जाता है अनश्यस से भर जाता है निन्ने का वोक्षण युद्ध बन जाता है और मन बन जाता है युद्ध भूमी अधिक्तर निन्ने हम दुविधा का उपाय करने के लिए नहीं केवल मन को चांत करने के लिए लेते हैं पर क्या कोई दौडते हुए भोजन कर सकता है नहीं तो क्या युद्ध से जूचता हुआ मन कोई योग्य निन्ने ले पाएगा वास्तव में शांत मन से जब कोई निन्ने करता है तो अपने लिए सुखद भविष्य बनाता किन्तु अपने मन को शांत करने के लिए जब कोई निन्ने करता है तो वो वित्ती भविष्य में अपने लिए काटो भरा व्रिक्ष लगाता स्वयम विचार कीजेगा जीवन में आने वाले संघर्षों के लिए जब मनुष्य स्वयम को योग्य नहीं मानता जब उसे अपने ही बल पर विश्वास नहीं रहता तब वो सब गुड़ों को त्याद कर दुरगुड़ों को अपनाता है बस्तुदा मनुष्य के जीवन में दुर्जनता जन भी तब लेती है जब उसके अंतर में आत्म विश्वास नहीं दोता आत्म विश्वास ही अच्छाई को धारन करता है यह आत्म विश्वास है क्या? जब मनुष्य ये मानता है कि जीवन का संघर्ष उसे दुर्बर बनाता है तो उसे अपने उपर विश्वास नहीं रहता वो संघर्ष के पार जाने के बदले संघर्ष से छूटने के उपाय ढूनने लगता किन्तु जब वो ये समझता है कि ये संघर्ष उसे अधिक शक्ती शाली बनाते ठीक जैसे व्यायाम करने से देह की शक्ती बढ़ती तो प्रतेग संघर्ष के साथ उसका उस्साह बढ़ता है अर्थात आतों विश्वास और कुछ भी नहीं मन की ठिथी जीवन को देखने का दृष्टी कोण मात रह और जीवन का दृष्टी कोण तो मनुष्य के अपने वश्वे होता है स्वयम विचार कीजिए पिता सदा ही अपने संतान के सुक्त की कामना करते उनके भविश्य की चिंता करते रहते इसी कारण वर्ष्ट सदा ही अपने संतानों के भविश्य का मार्ग सुयम विच्चित करने का प्रेफ्न करते रहते जिस मार्ग पर पिता सुयम चला है जिस मार्ग के कंकर पथर को सुयम देखा है मार्ग की छाया मार्ग की भूब को सुयम जाना है उसी मार्क पर उसका पुत्र भी चले यही इख्षा रहती है हर पिता के निसन दे उत्तम भावना है यह किन्तु तीन प्रश्णों के उपर विचार करना हम भूल ही जाते कौन से प्रश्ण? प्रधम प्रश्ण क्या समय के साथ प्रतेक मार्क बदल नहीं जाते? क्या समय सदा ही नई चुनोजियों को लेकर नहीं आता? तो फिर बीते हुए समय के अनुभव नई प्रश्ण को किस प्रकार लाब दे सकते हैं? दूसरा प्रश्ण क्या प्रतेक संतान अपने माता-पिता की छवी होता है? हाँ संतानों को संतार तो अवर्ष्य माता-पिता देते हैं कि तू भीतर की शंता भीतर की शंता तो इश्वर देते हैं तो जिस मार्क पर पिता को सफलता मिली है विश्वास है कि उसी मार्क पर उसकी संतानों को भी सफलता और सुख प्राप्त होगा तीसरा प्रश क्या जीवन के संघर्ष और चुनौतियां लापकारी नहीं होती क्या प्रते एक नया प्रशन एक नय उत्तर का द्वार नहीं खोलता तो फिर संतानों को नई नई प्रश्णों, संगर्षों और चुनोतियों से दूर रखना ये उनके लिए लाग करना कहलाएगा या आनी पहुचाना अधार जिस प्रकार संतान के भविश्य का निर्मान करने के बदले उसके चरित्र का निर्मान करना श्रेश्ट है वैसे संतानों के जीवन का मार्ग निश्चित करने के बदले उन्हें नई संगर्षों के साथ जूजने के लिए मनो बल वग्यान देना अधिक लाबदायक नहीं होगा वह इम विचार कीजे मनुष्य की सबसे बड़ी दुरबलता क्या होती सूचिए धन मनुष्य की सबसे बड़ी दुरबलता होती है उसके रहस से चाहे आप कितने भी शक्तिशाली क्यों ना हो कितने भी प्रबल क्यों ना हो परन्तु उसके रहस से उसके नाश की चाभी होती है इसलिए यदि प्रबल रहना है शक्तिशाली रहना है समर्थ रहना है तो अपने रहस्य को किसी को भी ना बता ना मित्र को और ना ही शत्रू को क्योंकि समय पढ़ने पर कब कौन शत्रू हो जाए ऐसा कहना संभव नहीं विभीशन को रावड के अम्रित कुंड का ग्यात था इसलिए प्रभू श्री राम रावड का वद करने में सफल हो सके इसलिए उचित यही है कि आप अपने रहस्य को स्वयम तक ही सीमित रखे मनश्य जीवन की परिक्षा में सफल होने के लिए क्या नहीं करता है वो परिश्रम करता है दौड़ भाग करता है और ये सब करने के पश्चाद भी जब उसका काम नहीं बनता तो वो नकल करता है है ना तनिक लोटी ए अपने बच्पन में स्मरन कीजिए अपने बच्पन की स्मृतियों का क्या स्मरन हुआ विध्याले में जब आप परिक्षा देने जाते थे तो क्या होता था आप ना से परन्तु कोई न कोई सफलता पाने के लिए नकल करता ही था और उत्तीन भी हो जाता था है ना परन्तु जीवन की परिक्षा ऐसे नहीं होती नकल करने वाला सफल नहीं होता कारण विध्याले में सब के प्रश्ण पत्र एक होते थे परन्तु जीवन के प्रश्ण पत्र और उनकी कटनाई सब के लिए भिन्न होती तो निश्चित रूप से उनके उत्तर भी भिन्न होंगे ना इसलिए यदि आपको जीवन में सफलता पानी है तो नकल ना कीजिए स्वयम के प्रश्णों का उत्तर स्वयम ढूंडी और सफलता आपकी ही होगी मनुष्य का जीवन हार और जीः विजय और पराजय सफलता और असफलता के मध्य जूलता रहता है आपके साथ भी ऐसा होता होगा जब आप सफल होते किसी चुनौती पर विजय बाते हैं तो मन प्रसन्नता से आनन्द के उपवन में जूमने लगता है और जब आप आसफल होते हैं तब मन दुख और पीडा के सागर में डूबने लगता है परन्तु वास्तव में सफलता और असफलता है क्या? तनिक ध्यान से सोचिए ये केवल हमारी मनुस्थिती मात्र है हमारी पराजय तब नहीं होती जब हमारा शत्रू विजय पराप कर ले हमारी पराजय तब होती है जब हम पराजय स्विकार करने हम आसफल तब नहीं होते हैं जब हम लक्षना पासे को हम आसफल तब होते हैं जब हम प्रयास करना बंद करते हैं इसलिए प्रयास करते रहें और हार ना मानें चुकि जिस दिन आप हार स्विकारना बंद कर देंगे जीत आपके चर्णों में हो अब सबने बर्गत के व्रिक्ष को तो देखा ही होगा, क्या आपको ग्यात है? बर्गत के व्रिक्ष के बीज का आकार राई से भी छोटा होता है, परंतु बर्गत का व्रिक्ष संसार के महाकाय व्रिक्षों में जाना जाता है, जब उसका जन्म होता है, तब उसमें वो जट का भार उठाता है अधिक पत्तियों का सिर्जन करता है वैसे वैसे उसकी शाखाए जटाए बनकर जड़ तक पहुँचती है और इस व्रिक्ष को सहारा देती है यह जीवन का बहुत महत्वपूर्ण पत है बिना लोग लालच चुबकार रिकर अन्य लोगों की सहायता करें धीरे धीरे आपने जिनकी सहायता किये वो आपके सहायत बनते जाएंगे आपकी जड़ो को और बलशाली बनाएंगे आयू मान और आकार बढ़ाएंगे सह जीवन सहायता और निश्काम कर्म आपको मृत्यू के बश्चात भी मरने नहीं देगा आपको अमर रखेगा हमारा शरीर प्रकृती का एक महान अविश्कार है इससे जटिल संग्रचना संसार में और कोई नहीं हमारा शरीर जितना जटिल है यदि इसे ठीक से जाना जाए तो इससे अधिक सरल ग्यान देने वाला और कोई नहीं हमारे शरीर में पंच इंद्रिया होती हैं जो हमें भाव, गुण और वस्तुओं का बोध कराती हैं हमारे पास आखें, नाखें, स्पर्ष के लिए त्वचा है, कान है और जीवा है, सबका भिन भिन कार है आखों से देखना, कानों से सुनना, नतनों से स्वास लेना त्वचा से स्पर्ष करना, और जीवा से स्वाद लेना परंटु क्या आपने कभी सोचा? कि प्रकृति ने हमें दो आखें दी, दो नतने दी, दो कान दी स्पर्ष के लिए ये पूरा शरीर दी, परंटु जीवा केवल एक दी ऐसा क्यों? क्योंकि प्रकृती चाहती है कि हम देखे अधि, सुने अधि और ज्यान अधिक अर्जित करें, बोले का क्योंकि अधिक वाचाल नाश को निमंतर्ण देता है स्मरन रखियेगा ये सदा यही कहते आए, कि यदि आगे बढ़ना है तो अपनों का साथ दो सब्त कहते हैं, अपनों का साथ देना ही चाहिए परंतु साथ देने से पूर्व ये अवश्य पहचालने ना चाहिए कि अपने है कौन कि आपने वही होते हैं, जिनके साथ हमारा रख संबंध होता है या अपने मित्र, अपने वो होते हैं, जो हमें सदकार के लिए प्रेदित करें हमें आगे बढ़नाएं हमारा साथ दे और वो, जिनका साथ देने से समाज का नाश, धर्म की हानी वो सगे हो करके भी सगे नहीं होते इसलिए जब अपनों की परिभाशा का चुनाव करें तो उन्हें अपना माने जो आपका साथ दे उन्हें नहीं जो हमें अज्ञान के मार्ग पर ले जाएं आप जिनसे प्रेम करते हैं सदा उनके समीब रहना चाहते हैं नहीं चाहते कि कभी अपनों से दूर होना पड़े बिछड़ना पड़े परन्तू एक समय के पश्चार अपनों से दूर हो जाना उन्नती के लिए अवश्चक है आप माता पिता हैं यदि आप अपनी संतान के जीवन के हर पक पर उनका मार्ग दर्शन करते रहेंगे तो आपकी संतान स्वयम मार्ग चुनना कैसे सीखेगी मार्ग के काटों से स्वयम को बचाना कैसे सीखेगी इसलिए एक समय के पश्चार अपनों से बनाए गई दूरी सदालाब दायक रहती है आज मैं आप सबको एक कथा सुनाता हूँ एक दिन प्राता है एक व्यापारी अपने घर से निकला घर से निकलते ही एक बिल्ली ने उस व्यापारी का मार्ग काटती व्यापारी घबरा गया वो फिर से घर लोड़ गया और शुब घड़ी की प्रतीक्षा करने लगा और जब वो पुना अपने घर से निकला तब वो वाहन जा चुका था जिससे राजा तक पहुँचकर उसे भेटते नी थी राजा को भेट नहीं मिली राजा क्रोधित हो गए राजा ने उस व्यापारी का व्यापार बंद करवा दिया इस कारण व्यापारी क्रोधित होकर घर पर अपनी पत्नी से लड़ बैठा पत्नी अपने बच्चों समेथ मैके वापस चली गए और उस व्यपारी की जीवन में यदी कुछ रह गया था तो केवल अंधकार और इन सब का कारण वो उस बिल्ली को मानता रहा जिसने उसका मार्ग काटा था ऐसा ही एक दूसरा व्यपारी राजा को भेट देने निकला और उस व्यपारी का मार्ग भी एक बिल्ली ने काट दिया वो व्यपारी तनिक घबराया परंतु उसने आगे बढ़ना अधिक उचित समझा राजा तक वो समय पर पहुँचा उसने राजा को भेट लिए राजा प्रसन्य हुए और राजा ने व्यपारी को अपना व्यपार बढ़ाने की अनुमती दी स्वण आभूशन दी जब व्यपारी घर पर पहुँचा तो पत्नी को आभूशन और अपने बच्चों को देने के लिए वस्त्र थे उसके पास हर ओर प्रसन्यता थी समझ रहे हैं ना दोनों के साथ एक ही प्रकार की खटना हुई परन्तु दोनों की प्रतिक्रिया भिन थी ऐसा ही हमारा जीवन भी है हमारे जीवन में प्रारब्द का अपना स्थान है परन्तु उससे कई अधिक महत्वपून हमारी प्रतिक्रिया हमारे सोच का प्रभाव है चुकि यही हमारे जीवन को आकार देते हैं इसलिए अपनी सोच को सकारात्मक रखिए आपका जीवन सदैव आनन्द मै हम सभी अपने जीवन में कोई न कोई कार रिकरते हैं कार रिकरते हैं तो ठकान की अनुबूती होती है और यदि ठकान ना उत्रे तो कार करने का मन नहीं करता है हम आशा करते हैं कि कदाचित एक दिन में 24 के स्थान पर 26 घंटे होते तो अराम करने के लिए हमें और अधिक समय मिल जाता है हमें ऐसा आनुभव होता है कि हम बहुत अधिक कार कर रहे हैं है ना परंतु क्या आपने गभी सोचा कि जो लोग संसार में सफल हैं उनके पास भी सफल होने के लिए दिन में केवल 24 घंटे थे तो फिर वो सफल क्यों है इसका एक छोटा सा रहस्य है वो वो कारे चुनते हैं जो उन्हें प्रिये जिसे करने में उन्हें आनंद आता है उन्हें लगता ही नहीं कि वो कार कर रहे है उन्हें लगता है कि वो प्रतीफल आनंद मना रहे है और जब आप आनंद मनाते हैं तो ठकान कैसी इसलिए यदि आप जीवन में कोई भी कार करें तो वो आपके मन को भाना चाहिए या जो कारे आप कर रहे हैं उसे अपने मन को भा देने दो सफलता आपको मिलेगी कभी सोचा है हमारा जीवन भी उस रेट की घड़ी की भाती है जो रेट नीचे गिर चुकी है वो हमारा अतीव जो अब भी उपर है वो हमारा आने वाला भविश्य है और वर्तमान ये संकुचित स्थल है जहां से धीरे धीरे करके रेट गिर रही है अर्थाद हमारे पास जीने के लिए यही एक शन है उसका उपयोग कैसे करना है ये हमपर निर्भर करता है जो बीट गया उसका दुख मनाना है या जो भविश्य में होने वाला है उसकी प्रतीक्षा में क्रोध करना है सब कुछ करने के लिए यही एक शन है प्रसन रहना है तो उसके लिए भी यही एक पल है प्रतीक्षा करते रहोगे तो ये पल भी भूत काल में बदल जाएगा इसलिए आनंद के लिए परोकार के लिए प्रतीक्षा ना कीजी आपके पास जो पल है उनका भरपूर सदुप्योग कीजी चुकि इस घड़ी को पलट कर आप फिर से समय अविश्य गिन सकते हैं परन्तु अपना बीता हुआ समय आप बाबस नहीं लोटा पाएं मनुष्य भी बड़ा विचित्र प्राणी है अपनों से नीचे के अस्तर के लोगों को वो हे दृष्टी से देखता है उनका उपहास उडाता है उनसे बार बार कहता है कि तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता तुम भविश्य में कुछ नहीं कर पाओगे जब मनुष्य के पास धन संपत्ति मान होता है तो वो दूसरों का आदर नहीं करता परन्तु वो एक बात भूल जाता है कि उससे भी अधिक शक्तिशाली कोई अस्तित्व में है और वो है समय काल काल अपना चक्र कब बदलेगा ये कोई नहीं जानता समय अपनी करवट कब लेगा ये कोई नहीं जानता कोईला भी समय के साथ-साथ हीरे में परिवर्थित पुझाता है इसलिए जीवन में कभी भी किसी का भी उपहास नहीं उडाना चाहिए गर्ब, अभिमार और अहंका ये तीनों सुनने में एक जैसे लगते हैं परन्तु तीनों का अर्थ भिन्न होता है और परिनाम भी तीनों का आरंब प्रेम से होता है स्वयम से प्रेम, परिश्रम हमारे मन में गर्व को जन देता है और सफलता अभिमान जगाती है यहां तक ठीक है परन्तु जब ये भावना अहंकार बन जाती है तब वो समस्या बन जाती है चूकि सबसे बुरा अन अहंकारी का ही होता है परन्तु मनुष्य के लिए पहिली यही है कि पहचाना कैसे जाए यह अहंकार जग गया और उसका दमन अवश्यक है इसका उत्तर मैं नहीं आपका मन देगा जब तक आप स्वयम से प्रसन है जब तक आप सबसे उचा उठने का प्रयास कर रहे हैं तब तक ही परन्तु जब आपके मन में दूसरों को नीचा समझने का भाव आ जाए तो सावधान हो जाईए जो कि यही अहंकार है जो वास्तव में आपको हीन कर रहा है आज मैं आप सब को एक कहानी सुनाता है एक दिन गोकुल में दो व्यापारी आए एक व्यापारी शहद का था बड़ा मीठा शहद था उसका परंथ वो गोकुल में टिक नहीं पाया उसके व्यापार ने घाटा खाया और शीग्र ही वो गोकुल छोड़कर चला गया और दूसरा व्यापारी मिर्च का था पहले दिन वो एक पोटली लाया और दूसरे ही दिन वो पूरी बैल गाड़ी भर कर लाया और धीरे धीरे पूरी मतुरा में उसकी धाक जम गई मुझे बड़ा आश्चरे हुआ तो मैंने बाबा से पूछा कि ऐसा क्यों कि एक मीठे शहद का व्यापारी कंगाल हो गया और एक मिर्च का व्यापारी धीरे धीरे नगर सेथ बन गया बाबा मस्कुराए और उन्होंने कहा कि मीठी बोली बोलने वाले की तीखी मिर्च भी बिख जाती है और जो कड़वी बोली बोलता है उसका मीठा शहद भी नहीं बिखता वाँ कितने उत्तम विचार है उनकी और उचित ही है मनश्य अपने जीवन में सदैव अपने वचनों से उखता है और अपने वचनों से ही गिर्था है इसलिए अपने जीवन में सदैव मीठी बोली बोलने का प्रयास कीजिए आपका जीवन सरल हो जाएगा मनुष्य की सबसे बड़ी दुर्बलता क्या होती है सूचि धन प्रेम अहंकार मनुष्य की सबसे बड़ी दुर्बलता होती है उसके रहस से चाहे आप कितने भी शक्तिशाली क्यों ना हो कितने भी प्रबल क्यों ना हो परंतु उसके रहस से उसके नाश की चाभी होती है इसलिए यदि प्रबल रहना है शक्तिशाली रहना है समर्थ रहना है तो अपने रहस्य को किसी को भी न बता ना मित्र को और ना ही शक्त्रू को क्योंकि समय पढ़ने पर कब कौन शक्त्रू हो जाए ऐसा कहना संभव नहीं विभीशन को रावड के अम्रित कुंड का ग्याद था इसलिए प्रभुश्री राम रावड का बद करने में सभल हो सके इसलिए उचित यही है कि आप अपने रहस्य को स्वयम तक ही सीमित रखें युवा अवस्था भी हमारे जीवन का कितना सुन्दर काल होता है ना पाहू में बल मन में कुछ बड़ा कर जाने की चाहा आखों में भविश्य के सुन्दर और पूमल सपने और इसी अवस्था में मनुष्य के भीतर बनकता है प्रेम किसी को देख कर उस पर मन मोहित हो जाता है और फिर मनुष्य अपना सब खुछ उस पर निचावर कर देना चाहता है फिर प्रेम की परिनिती होती है विवाह में क्यूं सबको अपने खटे मीठे संस्मरण स्मरण हो आए ना परंतु यही से अधिक्तर माता पिता और संतान के मद्ध विचारों का विरोध प्रारंब हो जाता है संतान को लगता है कि उसका चुना जीवन साथी ही उसके लिए उप्यूकत है और माता पिता को लगता है कि संतान अंजाने में भूल कर रही है संतान का तर्प होता है कि उसे विवा किस्थे करना है, ये उसका अधिकार और माता पिता का तर्प ये होता है कि अब भी जीवन साती चुनने की समझ संतान में है ही नहीं तो इस अवरोध को काटा कैसे जाए, उचित निर्णा कैसे लिया जाए इसका एक ही मार्ग है अपने उत्तरदाईत्व का भान और अपनों से बड़ों के माप डंडों का भान विवा करने से पूर्व ये जालने ना अवश्यक है कि विवा केवल अपने प्रेम को पाने का मार्ग नहीं है अपितु विवा से जीवन का एक नया द्वार भी खुलता है और हर नय जीवन के साथ नय उत्तरदाईत्व भी होते और यदि इन उत्तरदाईत्वों को समझ कर निर्णे लिया जाए तो विश्वास कीजिए आपका दमपत्य जीवन आनन से भरा रहेगा और आपको कभी ये पच्टावा नहीं होगा कि आपने कोई अनुचितने नहीं दी सागर का जल वाश्प बनकर उड़ता है तब वो हमें दिखाए नहीं देता है मेग उस जल को अपने भीतर छिपा लेते हैं लंबी यात्रा करते हैं प्रयास करते हैं कि वो जल सदा उनके भीतर छिपा रहे परन्तु जब वाईू का वेग उन्हें उड़ा कर किसी परवत से ले जाकर के टकरा देता है तब उन मेगों को बरसना ही पड़ता है चुकि यही नियती है यही प्रकृती है चुकि जल को सागर में जाकर मिलना ही है ठीक ऐसा ही हमारे साथ भी होता है हम सत्त अपने मन के मेगों में चाहे जितना छिपाने का प्रयास कर ले परंतु समय की आंधी उसे वास्त विक्ता के परवत से ले जाकर के टकरा कर हमारे समक्ष ले ही आती है जिस भाय के कारण आप सत्त को सामने नहीं लेकर आना चाहे एक दिन वही भाय हमारे समक्ष आकर खड़ा हो जाता है और फिर हम लाचार हो जाते हैं चुकि हमने उस भै का सामना करने की तैयारी नहीं की होते हैं इसलिए सत्थ से भागे नहीं उसे छिपाए भी नहीं उसे स्विकार करें भविश्च की बड़ी विपत्ती से बच जाएंगे कभी कभी आप सब के जीवन में एक ऐसी विचित्र समस्या अवश्याती है कि शक्तिशाली के समक्ष मौन हो जाएंगे कि उस शक्तिशाली से विवाद करने से बचने के लिए आप मौन रह जाते हैं मानता हूँ ऐसा करने से आप एक विवाद से बच जाते हैं एक संखर्ष से बच जाते हैं परन्तु ऐसा बचाओ एक बड़े संखर्ष को जन दे देता है कैसे? हमारा मौन रहना अंजाने में उसका समर्थन बन जाता है और वो स्वयम को अधिक शक्तिशाली अनुखव करता है और यहां से हमारा दमन प्रारंब हो जाता है एक के बाद ए हम अन्याय में अंचाहे रूप से संब्लित होते चले जाते तो इसका तोड़ क्या है? यह समझने के लिए यह जानना आवश्यक है कि ऐसी कौन सी बात है जो आपको विरोध करने से रोकती है यह सामने वाले की शक्ति नहीं जो आपको रोकती है यह आपके भीतर छिपा भय है जो आपको रोकता है हाँ, कभी-कभी भय आपकी सुरक्षा अवश्यक कर सकता है परन्तु साथ-साथ यह भी जानना अवश्यक है कि यह भय ही है जो आपको मौन भी रखता है इसलिए अपने मन से भय को निकाले और खुल कर अनीती का अन्याय का विरोध कीजी और फिर देखियेगा आपका मन कितना मुक्त, कितना हलका अनुभब करेगा कि अपने थे का व्य क्यातैक